किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो में हम बात करेंगे अभी सभी क्षेत्रों में प्याज की फसल 60 से 70 दिनों की अवस्था में हो गई है और सभी क्षेत्रों में प्याज में कंद का आकार बनना प्रारंभ हो गया है। दोस्तों, अगर हम प्याज की अधिक पैदावार लेना चाहते हैं तो हमें प्याज के कंद के ऊपर ध्यान देना होगा, यानी प्याज के कंद को बड़ा वजनदार, चमकदार और मजबूतीदार प्रदान करना चाहिए। इसके लिए दोस्तों आपको कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। अगर कुछ बातों का ध्यान रखते हो तो आप कंद को बड़ा वजनदार, चमकदार और क्वालिटीदार भी बना सकते हो। दोस्तों अगर आपको पहली बात बताई तो प्याज की फसल जब 70 से अस्सी अस्सी दिन की अवस्था में हो जाए, उस समय पर प्याज की फसल में 15-15 दिनों के अंतराल पर कीटनाशक और फफूंदीनाशक का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि इस साल इसमें इल्ली का अटैक और रस शोषक कीटों का अटैक बहुत ही ज़्यादा देखने को मिल रहा है। इसके लिए आपको बढ़िया से बढ़िया कीटनाशक का प्रयोग करना चाहिए। कीटनाशक के रूप में आप बायर की सोलोमन का प्रयोग कर सकते हैं, इसका रिजल्ट बहुत ही शानदार आ रहा है। एवं इसके अलावा आप प्रोपेनोफॉस चालीस percent plus cypermethrin four percent इसी वाले टेक्निकल का प्रयोग भी कर सकते हो एवं सिजेंटा अलीका कंपनी का प्रयोग भी कर सकते हो। और फफूंदीनाशक के रूप में आप हेक्साकोनाजोल, टेबुकोनाजोल, सल्फर, इसके अलावा कार्बनाजिम मेनकोजेब, मेटालेक्सिन मेनकोजेब जैसी कुछ फफूंदीनाशक बेस्ट दवाइयों का प्रयोग कर सकते हो। दोस्तों दूसरा प्रयोग, आपने जब प्याज की फसल 50 दिन के पहले अगर यूरिया का प्रयोग नहीं किया है तो 70 से 80 दिन की अवस्था पर प्याज की फसल में एक बार यूरिया का प्रयोग करें, क्योंकि दोस्तों प्याज की फसल को कुछ मात्रा में यूरिया की आवश्यकता होती है, आप ज़्यादा इसमें ना डालें। दोस्तों तीसरी बात का ध्यान रखिए, जब प्याज में थोड़ी मात्रा में कंद बनने लग जाए उस समय पर आपको एन पी के जीरो बावन चौंतीस खाद का प्रयोग करना चाहिए। इसके अंदर बावन परसेंट फास्फोरस होता है। फास्फोरस जड़े को मजबूती प्रदान करता है, पौधे को, पौधे के तने को मजबूत करता है, जिससे कि प्याज बढ़िया मजबूतीदार बनता है। एवं पोटास का कार्य रहता है कि पौधे के कंद की साइज को मेंटेन करता है, कंद को ठोस बनाता है और कंद को लंबा, चमकदार और क्वालिटीदार मेंटेन करता है। एवं इसके अलावा जब प्याज की फसल में 50% कम कंद बन जाए उस समय पर प्याज की फसल में एन पी के जीरो जीरो पचास खाद का प्रयोग करना चाहिए।
इसके अंतर्गत 50 परसेंट पोटास पाया जाता है, जबकि 17.5 परसेंट सल्फर भी पाया जाता है। दोस्तों, अगर पौधे के ऊपर सल्फर और पोटास का स्प्रे हो गया तो आपको कंद बड़ा ठोस और मजबूतीदार बनेगा। इसके साथ ही आपको 20 परसेंट वाले बोरान का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों बोरान भी एक सूक्ष्म पोषक तत्व है जो कि फसल में इसकी सबसे अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है, जो कि प्याज को सड़ लंबे समय तक ठोस रखता है और सड़ने से बचाता है। दोस्तों एन पी के जीरो जीरो पचास का डोज आपको एक एकड़ में 800 ग्राम रखना चाहिए, जबकि बोरान का प्रयोग एक एकड़ में 200 से 250 ग्राम रखना चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में अगर जो बातें बताई उन बातों का ध्यान रखते हो तो आप 10 दिन के अंतर्गत ही आप प्याज का डबल उत्पादन या डबल कंद ले सकते हो। तो दोस्तों वीडियो में बताई हुई जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।